अजय सुनते हो?
हाँ सुनना ही पड़ेगा, नहीं तो शाम को खाना नहीं मिलेगा।
कुछ भी।
अच्छा बोलो, मैं मजाक कर रहा था, आप क्या बोल रहे थे बताओ।
आपने लास्ट वीडियो के कमेंट पढ़े?
नहीं, मैं थोड़ा सा काम में बिजी था इसलिए रह गया कर पढ़ना।
बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि Excel में Invoice ऑटोमेशन का वीडियो डालो।
ओके, तो चलो मैं आज ही शूट कर लेता हूँ Invoice ऑटोमेशन का वीडियो। Let's go. जी हाँ दोस्तों, पिछले वीडियो में बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके रिक्वेस्ट किया था कि जो Invoice जनरेटर सॉफ्टवेयर मैंने Excel में डिजाइन किया है वो हमें दे दो सर, और वो कैसे काम करता है ये भी बताओ। तो लो, इसके ऊपर मैं वीडियो लेके आया हूँ कंप्लीट डिटेल में कि ये कैसे काम करेगा आपके कंप्यूटर के अंदर, आप इसमें कैसे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो मैडम जी ने मुझे याद दिलाया, इसके लिए पहले उनको धन्यवाद कहना चाहूँगा। Thank you very much. फिलहाल तो अभी टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। लर्न मोर का Invoice जनरेटर सॉफ्टवेयर जो मैंने डिज़ाइन किया है आप सभी के लिए, वो मैं आपको पहले दिखाना चाहूँगा ट्रेलर, उसके बाद इसमें कस्टमाइजेशन कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको ट्रेलर पसंद है तो पूरा पिक्चर आप देख लेना। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे मैंने मेरे डेस्कटॉप के ऊपर लर्न मोर नाम का एक फोल्डर ओपन किया जिसमें एडिट Invoice और Invoice पीडीएफ नाम के दो फोल्डर है। इन फोल्डर में अभी कुछ नहीं है, मैं अगर ओपन करके दिखाऊं, एडिट Invoice में कुछ नहीं है, पीडीएफ में भी कुछ नहीं है Invoice के। ओके, तो यहाँ पे क्या है, लर्न मोर Invoice जनरेटर, ये जो एप्लीकेशन है, ये सॉफ्टवेयर बेसिकली Excel के अंदर डिजाइन किया हो। ये देखिए चालू किया, वेट फॉर फाइव सेकेंड्स, हो गया लोड। ये रहा Invoice जो कि पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, वैसे ही कुछ यहाँ पे Invoice आपको मिल रहा है, सेम एज it is सब कुछ चीज़ें मिल रही है, राइट। अब ये Invoice कैसे डिज़ाइन करना है मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में बताया है, जिन्होंने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे रहा हूँ आपके लिए। ये ऑटोमेटिक Invoice है और वो कस्टमाइज़ कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें मर्ज कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें ऐड कैसे करते हैं, यहाँ पे फॉर्मूलाज कैसे देते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने पिछले वीडियो में बताई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे रहा हूँ, वो देख लेना। फिलहाल यहाँ पे हम क्या देखने वाले हैं, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बटन आपको मिल रहा है सेव एंड प्रिंट करके, यहाँ पे दिखाई दे रहा है सेव एंड प्रिंट बटन पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो क्या होगा। अभी मैं अगर डायरेक्टली क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, please select party name to proceed. Okay, so party name को सिलेक्ट करने के लिए बोला है, भाई पार्टी का नाम सिलेक्ट करो, पहले पार्टी का नाम सिलेक्ट करो और सारी डिटेल्स भी ऐड करो। तो मैं यहाँ पे ऐड करो X Y Z private limited, automatic उसका एड्रेस आ रहा है, उसका जी एस टी एन नंबर आ रहा है, ये कहाँ से आ रहा है ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम सीरियल नंबर डालेंगे और यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट हम लिख देते हैं। प्रोडक्ट एग्जाम्पल के लिए मैं लिख रहा हूँ एच एस एन कोड में यहाँ पे फिलहाल ब्लैंक रख रहा हूँ और क्वांटिटी रख रहा हूँ टेन, रेट रख रहा हूँ टू हंड्रेड रुपीज़ और यहाँ पे देखिए टू थाउजेंड अमाउंट आ चुका है। नीचे देखिए इसके लिए डिस्काउंट भी आ चुका है टेन परसेंटेज उस कस्टमर के लिए मैंने सेट किया है। ये भी कैसे कस्टमाइज करते हैं ये मैं आपको बताऊंगा, don't worry. और यहाँ पे सी जी एस टी और एच जी एस टी आ रहा है क्योंकि ये पार्टी जो है सेम स्टेट की है, महाराष्ट्र की है, राइट। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है मुंबई, और मैं मेरी कंपनी भी महाराष्ट्र से बिलोंग करती है। तो यहाँ पे C G S T, H G S T आ चुका है एंड ग्रैंड टोटल आ चुकी है और अमाउंट इन वर्ड्स भी आ चुका है, सारी चीज़ें आ चुकी है। अब मुझे करना है यहाँ पे क्लिक सेव एंड प्रिंट। जैसे मैं यहाँ पे सेव एंड प्रिंट करूँगा एक पॉपअप आएगा, देखिए क्या आ रहा है, पीडीएफ सेव सक्सेसफुली, राइट। और ये ओपन भी हो चुका है, ये रहा आपका Invoice पीडीएफ में और सेव भी हो चुका है। मैं फिलहाल इसे क्लोज कर देता हूँ और पीडीएफ सेव सक्सेसफुली को ओके करता हूँ।
अब जो फोल्डर थे हमारे पास, एक था एडिट Invoice, उसमें कुछ नहीं था, वहाँ पे आ चुका है X Y Z private limited company का Invoice, आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं इसे ओपन करके अलग सा, और Excel फाइल है वो, और Invoice पीडीएफ भी आ चुका है उसका। ये पीडीएफ जो मैंने अभी आपको दिखाया था ना, वो पीडीएफ यहाँ पे सेव हो चुका है उसका, राइट। और साथ में यहाँ पे Invoice में आते हैं, साथ में कस्टमर रजिस्टर तो ये हमें मेंटेन करना ही है। और सेल्स रिपोर्ट में यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहला एक Invoice मेरा पहले से था, एक्चुअली यहाँ पे मुझे डिलीट करना रह गया वो। ओके, एक और Invoice मैंने अभी जनरेट किया, वो यहाँ पे आ चुका है, और वो Invoice की पीडीएफ यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, और उसका बिल अमाउंट भी यहाँ पे दिख रहा है आपको, और सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, राइट। डेट वगैरह है, Invoice डेट है एंड ऑल, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो है ऑटोमेटिक कैसे हो रही है ये आप जानने में ज़रूर इंटरेस्टेड रहोगे, तो वीडियो एंड तक देखिए। ये बस ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है, शुरू करेंगे दोस्तों। मैं सतीश Excel Tutorial चैनल पे स्वागत करता हूँ। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करूँगा, हर एक वीडियो को बनाने के लिए मुझे और मेरी टीम को बहुत मेहनत लगती है, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई आप लाइक करो, कम से कम शेयर करो उनके साथ जो नया स्टार्टअप कर रहे हैं, जिनको लगता है कि उनकी कंपनी के लिए Invoice चाहिए, वो कुछ ऐसा Invoice ऑटोमेटिक यूज़ कर सकते हैं, अपना टाइम बचा सकते हैं। आप फोकस करो अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी देने में लोगों को, और Invoice आप मेरे से फ्री में ले लो, <laughs> राइट। और एक इंपॉर्टेंट बात साथ में, चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। Excel Tutorial चैनल के भी वन मिलियन सब्सक्राइबर आप जल्दी से जल्दी करके दोगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लोगों के साथ शेयर करो, इसलिए सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो, जो भी है कमेंट भी कर लो। फिलहाल टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो चलो, मेरा इंट्रोडक्शन हो गया, Invoice का इंट्रोडक्शन हो गया, सब कुछ हो गया है। अब बारी है ये Invoice काम कैसे करता है, बेसिकली इसमें कस्टमाइजेशन करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, ये डाउट आपके मन में रहेगा। तो ये सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ मैं अभी। तो आइए Excel में दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे Excel की स्क्रीन आपको दिखाई दे रही है। बेसिकली यहाँ पे कुछ फॉर्मूलाज मैंने लगाए हैं, कुछ वीबीए की कोडिंग मैंने की है। जिनको पता नहीं वीबीए कोडिंग क्या होता है, बेसिकली वीबीए एक Excel के अंदर हम कोड कर सकते हैं, ऑटोमेशन कर सकते हैं। वो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से हमें ऑफर किया गया है कि Excel के अंदर हम कोड करके हमारे काम को ऑटोमेट कर सकते हैं। अगर आपने मैक्रो का नाम सुना होगा कि मैक्रो ऑटोमेटिक काम करता है, वैसे मैक्रो का ही एडवांस पार्ट हम वीबीए बोलते हैं, Excel visual basic for application. इसके लिए Excel के अंदर हम कोड करके इसके अंदर की चीज़ें ऑटोमेट करते हैं, राइट। और इसके लिए मैंने स्पेशली कोर्स भी डिज़ाइन किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको अगर इंटरेस्टेड है, कुछ जानना है Excel वीबीए के बारे में, वहाँ पर पूरा बेसिक टू एडवांस मैंने पढ़ा है, जो लोग इंटरेस्टेड वही चेक करें। फिलहाल यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि ये जो Invoice है इसमें सबसे पहले ऊपर जो कंपनी लोगो आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ, ये कंपनी का नाम डिलीट कर सकता हूँ। मतलब आप ये चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, नाम डालो, अपनी कंपनी का लोगो डालो, यहाँ पे आप खुद से लोगो डाल सकते हैं। और कैसे डालना है ये नाम और लोगो वगैरह अगर आपको Excel में ये पता नहीं तो उसके लिए पिछला वीडियो ज़रूर देख लो। यहाँ पे एड्रेस कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ये कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे पार्टी का नाम कैसे आएगा, पार्टी का नाम यहाँ पे मैं ड्रॉप डाउन में कैसे ले पा रहा हूँ। बेसिकली ये पार्टी का नाम के लिए मैंने कस्टमर रजिस्टर एक बनाया, क्योंकि मैंने क्या किया, मेरे फिक्स कस्टमर है, मैं कुछ फिक्स कस्टमर्स को ही ये गुड्स बेचता हूँ, तो उनकी लिस्ट मैंने यहाँ पे डाल के रखी है। हाँ, अगर आपके पास फिक्स कस्टमर नहीं है, आपका जो डेली कस्टमर जो होता है ना, जिसे हम पॉइंट ऑफ सेल बोलते हैं, यानी कि वो कस्टमर आता है जिसका रिकॉर्ड आप नहीं रखते, जैसे शॉप होता है कोई, तो किराना शॉप वाला क्या करता है, आपका रिकॉर्ड थोड़ी रखता है, वो आपके लिए डायरेक्टली जो भी आपको चाहिए, सपोज आपको टोस्ट चाहिए या कुछ भी चाहिए तो वो तुरंत दे देता है, आपका रिकॉर्ड नहीं रखता है। लेकिन अगर आपका बिजनेस थोड़ा सा बड़ा है जिसमें आपकी पार्टीज़ रेगुलर एक ही पार्टी आपको ऑर्डर करती है, तो उस टाइम पर आपको क्या करना है, उन पार्टीज़ को एक जगह पर, मतलब उसका अकाउंट नंबर, एक एक नंबर आपको उसको देना है पार्टी को, और उसके बाद उसका बिजनेस नेम या फिर बिजनेस एड्रेस, उसका जीएसटी नंबर रहेगा, कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा, उसको कितना डिस्काउंट आप दे रहे हो, ये यहाँ पे इस वाले शीट में आप भर देंगे। यहाँ पे मैंने कुछ पार्टीज़ यहाँ पे चार पांच पार्टी ऐड करके रखी है। सेल्स रिपोर्ट में आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं क्योंकि ये ऑटोमेटिक आएगा। फिलहाल मैं इसे डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे भी मैं एडिट Invoice को डिलीट कर देता हूँ और ये जो है Invoice पीडीएफ को भी मैं डिलीट कर दूँ। अभी मेरे पास कुछ भी रिकॉर्ड नहीं है। अच्छा, यहाँ पे अभी पूरा ब्लैंक रिकॉर्ड है। Invoice जनरेटर के अंदर यहाँ पे ड्रॉप डाउन में ये पार्टी आ रही है क्योंकि मैंने डेटा वैलिडेशन लगा के ये पार्टी का ड्रॉप डाउन यहाँ पे ले लिया है, राइट। यहाँ पे देखिए, जैसे आप एक्स वाई जेड सिलेक्ट करते हो तो ऑटोमेटिक वो आ रहा है, सोलंकी सिलेक्ट करते हो तो ऑटोमेटिकली ये आ रहा है, सोलंकी का एड्रेस आ रहा है और उसका G S T N number आ रहा है। जैसे ये गुजरात की पार्टी है सपोज, तो ये गुजरात है, एड्रेस तो उसका मुंबई का लिखा है मैंने, गुजरात लिखना चाहिए, यहाँ पे आके उसको गुजरात कर देते हैं। ओके, घाटकोपर मुंबई की जगह यहाँ पे गुजरात कर देते हैं क्योंकि उसका G S T N number मैंने गुजरात रखा है, एग्जाम्पल के लिए लिया है मैंने ये पार्टी। सो आप इतना ये मत करो, टेंशन मत ले लो कि भाई हाँ यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है। तो ये गुजरात की पार्टी एग्जाम्पल के लिए, और यहाँ पे ये पर्सन का नाम है या कंपनी का नाम है, तो ये कंपनी का नाम, उसका एड्रेस और ये जीएसटी नंबर ऑटोमेटिक फेच हो रहा है। यहाँ पे मैंने वी लुकअप लगाया है, ऊपर देखिए वी लुकअप फॉर्मूला लगाया Excel के अंदर, जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, यहाँ एक दो तीन, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, राइट। तो ये ऑटोमेटिकली फेच होगा, कस्टमर रजिस्टर में आप डिटेल भरोगे वो यहाँ पे दिखाई देगा, राइट। ये बातें याद रखो क्या क्या मैं बता रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। आपको लगता है कि आपके प्रोडक्ट भी फिक्स है तो आप एक नई शीट यहाँ पे तैयार करो, इंसर्ट न्यू शीट, और इस शीट के अंदर यहाँ पे शीट वन है, इस शीट को नाम दे दो प्रोडक्ट, और इसके अंदर प्रोडक्ट और प्रोडक्ट की लिस्ट वगैरह तैयार कर लो। यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट है आपके पास, प्रोडक्ट की लिस्ट तैयार करके आप यहाँ पे उसका ड्रॉप डाउन बना सकते हैं। जैसे मैंने इसके लिए ड्रॉप डाउन बनाया ना, डेटा वैलिडेशन, डेटा वैलिडेशन इसके लिए बनाया, तो वैसे प्रोडक्ट के लिए बना सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं बता देता हूँ, ये सारी चीज़ें आप खुद कर सकते हैं। जैसे मुझे लगता है कि मेरा ये दो तीन प्रोडक्ट ही फिक्स है, कीबोर्ड है, माउस है, दो तीन मतलब सौ पचास रहेंगे जो भी है, आप एक लिस्ट बना दो वहाँ पे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट की लिस्ट आपने बनाई, Invoice में आ जाओगे, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के यहाँ पे कर्सर रख दोगे या फिर इतना सिलेक्ट कर लोगे पूरा का पूरा, जहाँ जहाँ ड्रॉप डाउन आपको चाहिए, और आप डेटा वैलिडेशन में जाओगे। देखिए डेटा टैब, छोटी छोटी चीज़ें है, बहुत ईजी है, Excel जिनको आता है उनको पता है कि ये सारी चीज़ें ईजी है बहुत। डेटा वैलिडेशन में जाओ, डेटा टैब में डेटा वैलिडेशन में क्लिक किया है, स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। यहाँ पे आप लिस्ट पे क्लिक करोगे, ये देखिए यहाँ पे क्या करना है, लिस्ट, लिस्ट के बाद सोर्स में कर्सर रखना है, शीट वन में जाना है और ये पूरा कॉलम जिधर भी आप लिख रहे हो पूरा कॉलम ले लो, या फिर आपको लगता है जितने प्रोडक्ट लिए तो उतने ले लो, आपके पास अभी दो ही प्रोडक्ट है उतने ही लेते, ओके। तो अभी आपको दिखाई देगा यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन आ रहा है, आप प्रोडक्ट ऐसा सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट। इस तरह से आप प्रोडक्ट यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपको लगता है वहाँ पे ड्रॉप डाउन चाहिए तो ये कस्टमाइजेशन आप खुद कर सकते हैं। ये कस्टमाइजेशन मैं बता रहा हूँ आपको इसमें क्या क्या कर सकते हैं। एक चीज़ और, डिस्क्लेमर समझ लो, इसे डिस्क्लेमर देख लो। ओके, इस Invoice को डाउनलोड करने के लिए फ्री में मैं डाउनलोड के लिए दे रहा हूँ, लेकिन डाउनलोड करने के पहले इसमें आप रोज़ ऐड नहीं कर सकते, ना ही आप कॉलम ऐड कर सकते। ये डिस्क्लेमर याद रखिए। आप बोलोगे फिर इसका मतलब ही क्या है सर, हम रोज़ और कॉलम नहीं ऐड करेंगे तो। अगर मैं यहाँ पे कॉलम ऐड करूँ, प्रॉब्लम क्या होता है, यहाँ पे मैं कॉलम ऐड करूँ तो मैंने वीबीए में क्या दिया है कि ये कॉलम से पर्टिकुलर डेटा उठाए तो वो पर्टिकुलर कॉलम से डेटा उठा के आपके इस सेल्स रिपोर्ट में जाके सबमिट हो रहा है। तो फिर प्रॉब्लम ये होगा कि आपने कॉलम या रो ऐड कर दिया ना, तो पर्टिकुलर सेल में से या पर्टिकुलर कॉलम रो में से वो डेटा नहीं ले पाएगा, नहीं कैच कर पाएगा, राइट। तो इसीलिए फिर आपका जो वीबीए का मतलब नहीं होगा, मतलब वीबीए का रिजल्ट ही कुछ गड़बड़ हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट रखा है Invoice का, जो कि जनरली सबको यूज़ होता है। तो इसमें आप हाँ ये कंटेंट को बदल सकते हैं। आपको लगता है कि भाई यहाँ पे पार्टी जीएसटीएन नंबर नहीं चाहिए तो आप हटा दो, कोई इशू नहीं, इसे डिलीट कर सकते हैं, लेकिन रोज़ को डिलीट मत करो, राइट। इस तरह से यहाँ पे दिया है। ओके, यहाँ पे कीबोर्ड लिया, यहाँ पे एच एस एन कोड आप डाल सकते हैं, क्वांटिटी मैंने डाला और रेट डाला, यहाँ पे क्वांटिटी और रेट डालना है बस, आपको ऑटोमेटिकली टोटल अमाउंट मिल रहा है। यहाँ पे फॉर्मूला है, साथ में यहाँ पे टुडे का डेट आ रहा है, ये देखिए डेट का फॉर्मूला ऑटोमेटिक आएगा। और Invoice नंबर को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। क्या कस्टमाइज़ करना है, यहाँ पे मैंने वन Invoice नंबर रखना है, वन, मुझे starting one ten thousand one से करनी है Invoice, मुझे वन से करनी वन, और आगे ईयर जो चाहिए वो रखो, लेकिन यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा ज़रूर लिखो, ये रहने दो एज it is और आगे बदलो। याद रखो आगे का जो चेंजेस करना है करो, लेकिन यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा मत हटाओ जो दिया है वो, ओके, क्योंकि वो लिंक कर रहा है इस Invoice को ऑटोमेटिक करने के लिए। यहाँ पे वन टू थ्री फोर ऑटोमेटिक होगा, जैसे आप सेव करोगे ना तो ये वन है तो सेकेंड पार्टी को टू ऑटोमेटिक आ जाएगा, मैं आपको दिखाऊंगा। ओके, अब यहाँ पे आप जैसे ही जितने भी प्रोडक्ट ऐड करोगे उन सभी का टोटल, सपोज मैंने यहाँ पे कीबोर्ड ऐड किया, अब मैं माउस भी ऐड करना चाहता हूँ और माउस की पाँच क्वांटिटी और रेट डाल दिया मैंने टू फिफ्टी, तो उसका जो भी अमाउंट है यहाँ पे आपको दिख रहा है, राइट। लुक एट there, दोनों का मिलके यहाँ पे जो है ना यहाँ पे अमाउंट आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे टोटल हो रही है। और ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट एंड फॉरवर्डिंग अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं यहाँ पे फिफ्टी, ट्रांसपोर्ट एंड फॉरवर्डिंग आप यहाँ पे लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं। तो यहाँ पे पचास रुपये डाल दिया तो ट्रांसपोर्ट एंड फॉरवर्डिंग देखिए पचास रुपये फिफ्टी ऐड हो चुका है। मैं डिलीट कर देता हूँ फिफ्टी, तो यहाँ पे देखिए right, okay, transport and forwarding लग रहे हैं। तो यहाँ पे डिस्काउंट भी आता है, लेकिन अभी नहीं आ रहा है क्योंकि इस पार्टी के लिए डिस्काउंट नहीं है। एक काम करते हैं, मैं पार्टी बदल देता हूँ, सोलंकी की जगह यहाँ पे एक्स वाई जेड लेता हूँ और यहाँ पे देखिए टेन परसेंटेज इसके लिए डिस्काउंट है, तो वो यहाँ पे आ रहा है, डिस्काउंट ऑटोमेटिक माइनस हो रहा है। देखिए सब फॉर्मूलाज यहाँ पे देके रखे, आप फार्मूला को जाके चेक कर सकते हैं, मैंने कोई चीज़ यहाँ पे लॉक नहीं रखी है, या आप एडिट कर सकते हैं फार्मूलाज में अगर आपको Excel फार्मूलाज में खेलना आता है तो। खेलना खेलने से मेरा मतलब है Excel फार्मूला में काम करना आता है, एक्सपर्ट हो तो आप इन फार्मूलाज को भी एडिट कर सकते हैं, लेकिन मैंने प्रॉपर दिया है। हाँ, टैक्स रेट आपको लगता है यहाँ पे नाइन परसेंटेज नहीं है, आपको अलग परसेंटेज देना है तो यहाँ पे आप टैक्स रेट चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपका 28 परसेंटेज, तो यहाँ पे 14, 14 और यहाँ पे 28, ऑटोमेटिकली अमाउंट चेंज हो जाएगा। ओहो 28 इस तरह से। तो आप जो परसेंटेज है वो परसेंटेज यहाँ पे टैक्स रेट उसके हिसाब से ऐड कर सकते हैं, राइट। टैक्स रेट भी आप चेंज कर सकते हैं, इसलिए अलग सा कॉलम टैक्स रेट के लिए मैंने यहाँ पे दे कर रखा है दोस्तों। एंड ग्रैंड टोटल आ रही है। सो ये डिस्काउंट कहाँ से आ रहा है, ये मैंने बताया आपको डिस्काउंट कहाँ से आ रहा है, कस्टमर रजिस्टर में डिस्काउंट दिया है, ये देखिए जीरो परसेंटेज, राइट। यहाँ पे इस पार्टी के लिए जीरो है सोलंकी के लिए, तो नहीं आ रहा था, लेकिन ये पहली पार्टी है जो कि टेन परसेंटेज है हमारा। ये देखिए X Y Z private limited, इसका डिस्काउंट दिख रहा है टेन परसेंटेज, राइट, यहाँ पे। और सेकेंड पार्टी जो कि गुजरात की है, मैं यहाँ पे Invoice में आता हूँ दोबारा, Invoice शीट में यहाँ से चेंज कर रहा हूँ मैं, याद रखिए नीचे सारे रजिस्टर्स है हमारे पास। और मैं यहाँ पे एक्स वाई जेड की जगह यहाँ पे लेता हूँ सोलंकी। अब मैंने सोलंकी लिया तो यहाँ पे डिस्काउंट नहीं आ रहा है। और जीएसटी देखिए कौन सा आ रहा है सोलंकी के लिए, आईजीएसटी आ रहा है। क्यों आईजीएसटी आ रहा है? क्योंकि मेरी पार्टी है महाराष्ट्र की, मैं मतलब मेरी कंपनी है महाराष्ट्र की, मेरी पार्टी मतलब मेरी कंपनी है महाराष्ट्र की, और गुजरात की पार्टी को मैं यहाँ पे बेच रहा हूँ। ये देखिए गुजरात का यहाँ पे जीएसटी नंबर 24 से स्टार्ट हो रहा है, तो जीएसटी नंबर अगर 27 से स्टार्ट है तो ऑटोमेटिकली वो क्या करेगा, सीजीएसटी एसजीएसटी ले लेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं उनको नॉर्मली पता है कि जीएसटी में सीजीएसटी एसजीएसटी आईजीएसटी होता क्या है, और जो लोग नहीं करते तो वो जान लो कि भाई सीजीएसटी एसजीएसटी अगर आप अपने ही स्टेट में बेच रहे हो माल, अगर आपकी कंपनी महाराष्ट्र की और महाराष्ट्र में गुड्स बेच रहे हो तो भाई आपका क्या रहेगा, उधर सीजीएसटी और एसजीएसटी टैक्स कैलकुलेट होगा। और अगर आप बाहर बेच रहे हो आउट साइड ऑफ महाराष्ट्र, जैसे कर्नाटक, गुजरात, गोवा, उत्तर प्रदेश, तो उस टाइम पे आएगा आईजीएसटी, कोई भी states other than your state, right. तो उसे इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट कहा जाता है, जो कि मैंने टैली में एक्सप्लेन किया है। फिलहाल यहाँ पे Excel में हम इतना ही देखते हैं कि मैंने अगर महाराष्ट्र सेलेक्ट किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं C G S T S G S T आ रहा है। वाओ ग्रेट। तो आपका यहाँ पे समय बच रहा है, रोज़ रोज़ की जो झंझट है ना, झंझट ही बोलेंगे ना आप इसे, क्योंकि रोज़ रोज़ वही काम करना पड़ रहा है यार, तो इससे अच्छा कि यार सब कैलकुलेशन ऑटोमेटिक हो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट इन वर्ड्स ऑटोमेटिकली आ रहा है, कितना अमाउंट हो रहा है वो यहाँ पे ले रहा है, और उसको राउंड फिगर करना है तो आप माइनस नाइन्टी माइनस पॉइंट नाइन्टी डाल दो, ये राउंड फिगर हो जाएगा। राउंड फिगर भी दिया, राउंड ऑफ दिया है। पैसों को राउंड करने के लिए आप यहाँ पे माइनस डाल दो, आ जाएगा। और बाकी की डिटेल्स यहाँ पे आप एडिट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे कुछ भी एडिट नहीं करना है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप चाहते तो कर सकते हैं। जहाँ जहाँ फॉर्मूलाज है वहाँ पे बिल्कुल कुछ डिलीट मत करो। आपको लगता है फॉर्मूला एडिट करना आपको आता है तो ही आप एडिट करो। बाकी ये नॉर्मल चीज़ें जो आपकी कंपनी की रहेगी वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। बॉटम में मैंने फुटर रखा है Invoice के लिए, और हेडर में भी जो चेंजेस करने वो आप कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे क्या करना है मैंने आपको बता दिया। तो बेसिकली इस Invoice को यूज़ कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूँ। पहले जब आपने डिटेल्स भरी सेव एंड प्रिंट आप करते हो दोस्तों, तो अब देखिए वो पीडीएफ सेव सक्सेसफुली आता है, ये पीडीएफ ओपन भी हो जाता है, आपका सेव हुआ है कि नहीं आपको पता करने के लिए। ये देखिए प्रॉपर पीडीएफ आ चुका है, सब कुछ एवरीथिंग इज प्रॉपर. अगर आपने यहाँ पे पीडीएफ क्लोज भी किया नो इश्यूज, आप जाके फोल्डर में ओपन कर सकते हैं, या सेल्स रिपोर्ट नाम देखेंगे यहाँ पे सेल्स रिपोर्ट में देखिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Invoice डेट वगैरह, पार्टी नेम, एड्रेस, सारी चीज़ें आ चुकी है। पार्टी जीएसटी नंबर भी आ रहा है और यहाँ पे आपको मिल रहा है Invoice लिंक। यहाँ पे क्लिक करो, वो पीडीएफ आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली अगर आपको ओपन करना है तो। ये देखिए पीडीएफ डायरेक्टली यहाँ से भी ओपन हो जाएगा और टोटल अमाउंट भी यहाँ पे आ रहा है। ये पुराना रिकॉर्ड डिलीट नहीं किया मैंने और टोटल अमाउंट भी यहाँ पे आ रहा है। तो आपको इसे यूज़ करना है तो पहले पुराने पूरा रिकॉर्ड डिलीट करो। मतलब मैं जब Invoice फाइल दूंगा तो वो तो ब्लैंक ही रहेगा आपको, लेकिन आप ट्रायल के लिए रन करो तो ये यहाँ पे जाकर ये पूरा क्लीन कर लो पहले डेटा पुराना। और, अ, कस्टमर रजिस्टर में आप अपना डेटा भरो, पहले आपके पास कस्टमर्स के जो रिकॉर्ड्स पड़े वो यहाँ पे ऐड कर दो और उसके बाद आप जाके Invoice में काम करना स्टार्ट करो। यहाँ पे कंपनी का लोगो ऐड करो, बैकग्राउंड में लोगो ऐड करना है तो वो भी कर सकते हैं, वो पुराने वीडियो में बताया मैंने, मतलब इसके पहले का वीडियो Invoice कैसे बनाते हैं बेसिकली उसमें बताया, तो बैकग्राउंड में भी लोगो ऐड करो। तो अभी हमने देख लिया कि Invoice सेव हो गया है हमारा पीडीएफ में वगैरह सब कुछ। यहाँ पे देखिए Invoice नंबर टू, ये Invoice का नंबर क्या आ चुका है टू, मतलब नया Invoice ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको फिल करने के लिए आ चुका है। यहाँ पे Invoice नंबर टू बनेगा जो भी आप अभी पार्टी सेलेक्ट करोगे, राइट। और इसको अगर पुरानी Invoice को एडिट करना है तो उसके लिए आपके पास यहाँ पे ये जो फोल्डर है ना लर्न मोर, उसी में आपको एडिट Invoice नाम का एक फोल्डर है, उसमें आपको ये पुराना Invoice मिल जाएगा जहाँ पे आप इसे एडिट कर सकते हैं। लेकिन जब आप एडिट करोगे तो इस Invoice सॉफ्टवेयर को आप क्या करो, क्लोज कर दो, क्लोज कर दो डायरेक्टली, क्योंकि सेव करने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी सेव ही रहेगा और अपने चेंजेस किए तो सेव करो बेसिकली। यहाँ पे देखिए ये Invoice आपको मिल रहा है अलग सा, और इसमें आप एडिट करके यहाँ पे सेव एंड प्रिंट रन मत करो, यहाँ पे बस कंट्रोल पी करके आप इसे दोबारा प्रिंट करो, राइट। ये बात याद रखो, एडिट Invoice वाला जो Invoice फोल्डर है उसमें से Invoice आप ओपन करो, मैन्युअली एडिट करो और कंट्रोल पी करो और इसको कंट्रोल एस करके सेव कर दो, कंट्रोल पी करके प्रिंट करो। यहाँ से इसका इस्तेमाल मत करो क्योंकि ये काम नहीं करेगा यहाँ पे बेसिकली, क्योंकि ये काम करेगा बस लर्न मोर Invoice जनरेटर के अंदर। ये कुछ चीज़ें हैं जो डिस्क्लेमर के तौर पे याद रखो, याद रखो बेसिकली। बहुत सारे लोग इसमें जाके काम करते हैं, इसको ओपन रख देते हैं, इसको क्लोज करो, फिर इसमें जाके आपको जो Invoice पुराना एडिट करना है वो एडिट करो। वो इसीलिए रखा है क्योंकि आपको पुराना Invoice एडिट करना है तो आपका समय बचे, इसलिए मैंने ये ऑप्शन भी रखा है यहाँ पे कि आपकी एक फाइल की कॉपी इधर सेव होते जाए बार बार, राइट। तो इसमें क्या करना है आपको, कुछ कोडिंग नहीं है इसमें, याद रखिए। इसमें बस आपको Invoice को मैन्युअली एडिट करना है, प्रिंट करना है कंट्रोल पी करके एंड that's it. PDF भी आपको वैसे ही बनाना पड़ेगा, कंट्रोल पी या कंट्रोल एस बटन प्रेस करके सेव एज करते समय पीडीएफ बनाना है। और Invoice पीडीएफ में यहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगा जो भी है। तो इस तरह से ये ओवरऑल स्ट्रक्चर है। थोड़ा सा वाइजली यूज़ करो इस सॉफ्टवेयर को, ध्यान से यूज़ करो, तभी आपको समझ में आएगा ये प्रॉपरली। साथ में ये लर्न मोर फोल्डर का नाम या फिर ये जो लोकेशन है इनको बदलने की कोशिश मत करो, ये फाइल का नाम भी मत बदलो, क्योंकि ये सब कोडिंग के अंदर है बेसिकली। आप Invoice पीडीएफ का नाम बदलोगे, एडिट Invoice का नाम बदलोगे या फिर लर्न मोर Invoice जनरेटर का नाम बदलोगे तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगा। अंदर बदल सकते हैं Invoice के अंदर, लेकिन बाहर से कुछ बदलना है तो थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि ये सब नाम पिक कर रहा है वी बी ए, और वहाँ पे अगर तो आपने मॉडिफाई किया तो वो एरर दे देगा। सो वही एरर देखना है या Invoice प्रॉपरली काम करना है वो आपके ऊपर है दोस्तों। अब ये सारी चीज़ें हो गई, ओवरऑल कस्टमाइजेशन कैसे करते हैं। अब कुछ कोडिंग के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे मैं कोड, अ, आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे कोड लॉक नहीं रखे मैंने, बिल्कुल यहाँ पे लॉक नहीं रखे, आप चाहिए जो चाहिए वो कर सकते हैं इसके साथ। देखिए लर्न मोर नाम का एक फॉर्म है, इसमें आप अपने लोगो डाल सकते हैं अगर आपको वीबीए कोडिंग आती है तो। तो ये कोड मैंने कैसे ओपन किया, अल्ट एफ इलेवन पहले प्रेस किया कीबोर्ड पे। अल्ट एफ इलेवन प्रेस करने के बाद कुछ इस तरह की विंडो आएगी जहाँ पे आपको एक फॉर्म मिलेगा। इस ये है लोडिंग फॉर्म जिसमें आप अपनी कंपनी का लोगो वगैरह डाल सकते हैं। वीबीए को अगर थोड़ा बहुत जानते हो तो वो लोग एडिट कर सकते हैं। और मॉड्यूल्स में जाकर मॉड्यूल टू में जाइए, ये पूरा का पूरा कोड जो है यहाँ पे दिया है। और मैंने एक्सप्लेन भी किया कि किसके लिए क्या नाम है, मतलब क्या इससे क्या हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, सारी कमेंट दे के रखा है यहाँ पे मैंने। तो आप इन कोड को देख सकते हैं कि हाँ शीट टू के अंदर कॉलम नंबर वन में कौन सी वैल्यू जाएगी, कॉलम नंबर टू में कौन सी जाएगी, कॉलम नंबर थ्री में कौन सी जाएगी। यहाँ पे आपको कोड दिखाई दे रहे हैं। जिनको वीबीए थोड़ा बहुत आता है, जिनको लगता है कि यार इसमें थोड़ा बहुत मैं एडिट करके रखना चाहता हूँ, वो कर सकते हैं। और आगे चलकर आपको ईयर बदलना है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जगह ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर करना है, तो यहाँ पे आप बदल सकते हैं। ये कोड में आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं। जैसे नेक्स्ट ईयर के लिए आपको करना है तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे ट्वेंटी फोर, इस तरह से आप नेक्स्ट ईयर का करोगे। ये कोड आपको बदलना पड़ेगा। अल्ट एफ इलेवन करके आप आओगे, मॉड्यूल टू में आओगे और इसमें आप चेंजेस कर सकते हैं। तो ये थोड़ा बहुत चेंजेस है जो कि किसी को भी आना चाहिए एक्सेल ऑपरेटर को। और बाकी तो मैंने यहाँ पे सब कुछ करके रखा है। और ये पूरा फ्री है, इसमें फ्री में डाउनलोड करो, फ्री में एडिट करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका कॉपीराइट भी मैं आपको दे रहा हूँ, there is no charge at all. बस आ, आपको केयर करनी मेरे चैनल की, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है। भाई मैं मेहनत ले रहा हूँ आपके लिए, तो आप थोड़ी सी मेहनत लो मेरे लिए, क्योंकि आपका काम मैंने आसान किया। और ये सारी चीज़ें उन सभी के लिए ज़रूरत है जिनका नया नया स्टार्टअप है, जिनको अपने प्रोडक्ट पे फोकस करना है, Invoice बनाना वगैरह ये सेकेंडरी है, मतलब बनाना तो पड़ता है लेकिन एक प्रोफेशनल Invoice चाहिए, तो वो लोग यहाँ पे आकर इस Invoice सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई Invoice सॉफ्टवेयर के लिए पे करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम मार्केट में साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, अठारह हज़ार ये सब चार्ज करने वाले लोग हैं, लेकिन बिना चार्ज का ये Invoice सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पे मिल रहा है दोस्तों। एंड हमारी तरफ से यहाँ पे आपको कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा, मैं यहाँ पे सॉरी कहता हूँ उसके लिए, क्योंकि बहुत सारी पिछली बार मैंने ये वीडियो लर्न मोर चैनल पे अपलोड किया तो पिछली बार बहुत सारे लोग कमेंट करते कि सर हमें Invoice बना के दो। So we are not in that field, मैं बस डेवलपिंग करता हूँ, मैं टीचिंग फील्ड में हूँ दोस्तों, तो मैं डेवलप करके तो नहीं दे सकता, लेकिन आगे चलकर कुछ फ्री डेवलप करता हूँ तो वो चैनल के ऊपर वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगा। सो प्लीज़ Invoice कस्टमाइजेशन तो हम आपके लिए नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे आप खुद कस्टमाइज़ कर सकते हैं इसमें, क्योंकि मैंने कुछ प्री डिफाइंड स्ट्रक्चर यहाँ पे दे के रखे हैं। और अगर आपको वीबीए सीखना है तो आप आ जाइए मेरे वेबसाइट के ऊपर, डिस्क्रिप्शन वेबसाइट की लिंक है, जहाँ पे एक्सेल वीबीए पूरा मास्टरी कोर्स है, मतलब आपको कोडिंग का सी भी नहीं पता है तो भी आप एक्सेल वीबीए सीख सकते हो, ये मैं गारंटी देता हूँ। उसमें पहले एक दो वीडियो फ्री है, जाके चेकआउट करो, अगर आपको अच्छा लगा है तो ही वीडियो वो कोर्स इनरोल कर लो एक्सेल वीबीए का, या एक्सेल मास्टरी कोर्स भी मेरा आईएसओ Certificate कोर्सेस है, मतलब घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्स सीखने का मौका आपको मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, सीखिए, बहुत ही कम फीस में है। मार्केट में जो अलग अलग बोल रहे हैं ना कि पाँच हज़ार का मेरा कोर्स इनरोल करो, चार हज़ार का, दस हज़ार का, ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पे। बहुत ही कम फीस में आपको ये कोर्सेज सीखने मिल रही है, दस पंद्रह हज़ार पे करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे घर बैठे बैठे सीख सकते हैं।
कभी भी सीख सकते हैं, कहीं भी सीख सकते हैं, जगह आपकी, समय आपका। मैं इतना ही कहूँगा और इस वीडियो में अलविदा लेना चाहूँगा। फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपना ख्याल रखना। डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड की लिंक दी है, जाके डाउनलोड करो, इसे यूज़ करो एंड मुझे बताओ कि कैसा लगा ये सॉफ्टवेयर। फिलहाल तो ये वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.